Maverick engineer Nikola Tesla ने mechanical engineering के क्षेत्र में भी अपना योगदान दिया है। उनके पसंदीदा inventions में से एक है bladeless turbine या Tesla turbine. Tesla turbine का design बहुत ही simple और unique था, फिर भी ये उस समय के steam turbines की efficiency level को मात देने में सक्षम था। Normal turbines complicated geometry और stator parts वाली blades के साथ साथ design में भी काफी complex होते हैं। Nikola Tesla ने एक बार कहा था कि Tesla turbine उनका पसंदीदा invention है और उन्होंने इस turbine के लिए 97% की efficiency level का भी दावा किया है। तो आइए इस Interesting technique को समझने के लिए एक design यात्रा शुरू करें और last में हम Tesla के efficiency claim को भी verify करेंगे। आधुनिक turbines एयर फॉइल प्रिंसिपल पर काम करते हैं। आप देख सकते हैं कि एयर फॉइल के ऊपर क्रॉस सेक्शन में बहने वाला फ्लूइड उस पर लिफ्ट फोर्स उत्पन्न करेगा और ब्लेड को टर्न करवाएगा। हालाँकि अपने turbine को स्पिन करवाने के लिए Nikola Tesla ने पूरी तरह से एक अलग फेनोमेनन पर भरोसा किया, सॉलिड सरफेसेस पर फ्लूइड्स का विस्कस इफेक्ट। आपने ये इफेक्ट पहले देखा होगा। जब पानी एक गोल पत्थर के ऊपर से बहता है तो पानी और पत्थर की सरफेस के बीच उत्पन्न होने वाले विस्कस फोर्स के कारण पत्थर मूव करता है। Nikola Tesla ने अपनी turbine को चलाने के लिए इसी फोर्स का प्रयोग किया। किसे पता Tesla को इसी एग्जाम्पल से अपने turbine के लिए प्रेरणा मिली हो। अगर आप डिस्क के स्पर्शीय तौर पर विस्कस फोर्स उत्पन्न करते हैं तो ये स्पिन करना शुरू कर देगी। हुर्रे! आपने Tesla turbine का सबसे simple design तैयार कर लिया है। हालाँकि ये काफी इनएफिशिएंट turbine है। जेट की ज्यादातर एनर्जी यहाँ वेस्ट हो जाती है। तो आइए इस design को और ज्यादा एफिशिएंट और प्रैक्टिकल बनाते हैं। आइए इस शाफ्ट डिस्क पेयर को एक कवर के अंदर रखें। अब फ्लूइड आउटर केजिंग के माध्यम से एंटर करता है, जो उसके टेंजेंशियल है। फ्लूइड के बाहर निकलने का प्रोविजन turbine के सेंटर से है। मान लें कि एटमॉस्फेरिक प्रेशर की तुलना में थोड़ा ज्यादा प्रेशर वाला इनलेट फ्लूइड कम स्पीड से इनलेट नोजल में एंटर कर रहा है। ये फ्लूइड जिस पाथ को लेगा उसके बारे में आप क्या सोचते हैं? क्योंकि फ्लूइड की वेलोसिटी काफी लो होती है, जिसके कारण डिस्क और फ्लूइड के बीच का विस्कस फोर्स बहुत कम होगा और डिस्क घूमेगी नहीं। एग्जिट होल एटमॉस्फेरिक प्रेशर पर होता है। इसका मतलब यह है कि फ्लूइड का प्रेशर एटमॉस्फेयर की तुलना में थोड़ा ज्यादा होगा और वो एक सीधी लाइन में बहता हुआ सेंटर की ओर नेचुरली फ्लो करता है।
फ्लूइड की स्पीड बढ़ाते हैं और देखते हैं कि क्या होता है, क्योंकि अगर फ्लूइड की स्पीड ज़्यादा होती है तो फ्लूइड और डिस्क सरफेस के बीच का इंटरैक्शन डिस्क को टर्न करने के लिए पर्याप्त विस्कस फोर्स उत्पन्न करेगा। यहाँ एक इंटरेस्टिंग मोड आता है। जब फ्लूइड पार्टिकल्स रोटेट कर रहे होते हैं तो उस मोशन को बनाए रखने के लिए उन्हें एक निश्चित मात्रा में सेंट्रीपेटल फोर्स की आवश्यकता होती है। सेम वेलोसिटी वाले एक फ्लूइड पार्टिकल को सेंटर से दूर रहने की तुलना में सेंटर के पास रहने में ज्यादा सेंट्रीपेटल फोर्स की आवश्यकता होती है। इस कारण रोटेटिंग फ्लूइड पार्टिकल्स में सेंटर से दूर जाने की टेंडेंसी होती है। हालाँकि टरबाइन का एग्जिट सेंटर में होता है, इसलिए फ्लूइड पार्टिकल्स को आखिरकार उस तक पहुँचना ही होता है। रोटेटिंग केस के इन ऑपोजिट इफेक्ट्स के कारण पार्टिकल्स का मोशन कर्व आउट हो जाएगा, जैसा कि दिखाया गया है। यदि आप इन दो सिचुएशंस में पार्टिकल ए की रेडियस की तुलना करते हैं तो स्पष्ट रूप से कर्व्ड पाथ वाले पार्टिकल्स का रेडियस ज्यादा होगा। अब फ्लूइड की स्पीड को धीरे-धीरे बढ़ाते हैं। आप देख सकते हैं कि फ्लूइड पार्टिकल्स का कर्वेचर और बढ़ जाएगा और एक तरह का स्पाइरल बन जाएगा। ये कॉन्सेप्ट और भी अच्छे से तब स्पष्ट होगा जब आप अलग-अलग डिस्क की स्पीड्स पर एक ही फ्लूइड पार्टिकल को ट्रैक करते हैं। डिस्क की स्पीड जितनी ज्यादा होती है, पार्टिकल सेंटर से उतना ही दूर जाता है। फ्लूइड के फ्लो का स्पाइरल शेप वास्तव में एक ब्लेसिंग इन डिस्गाइज है। स्पाइरल शेप फ्लूइड पार्टिकल्स और डिस्क सरफेस के बीच के कॉन्टैक्ट एरिया को बढ़ाता है, जिससे डिस्क पर विस्कस फोर्स के प्रोडक्शन में वृद्धि होती है। इस इफेक्ट का एक मतलब यह भी है कि टरबाइन जितनी तेजी से घूमेगा, उतनी ही ज्यादा एनर्जी वो फ्लूइड से एक्सट्रैक्ट कर पाएगा। दूसरे शब्दों में, Tesla turbine high speed production के दौरान हाई एफिशिएंसी एग्जिबिट करती है। इस design को और बेहतर बनाने के लिए हमें बाउंड्री लेयर थिकनेस नाम के एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट को समझने की आवश्यकता है। हम इस सिस्टम में देख सकते हैं कि जो फ्लूइड पार्टिकल्स डिस्क के क्लोज कॉन्टैक्ट में हैं, वे इसके हिसाब से चलते हैं और एक स्टेशनरी लेयर बनाते हैं। मॉलिक्यूल्स की नेक्स्ट लेयर स्टेशनरी लेयर को फ्लो के डायरेक्शन में खींचने की कोशिश करती है। हालाँकि इस प्रोसेस में वे स्टेशनरी लेयर मॉलिक्यूल्स के लिए अपनी कुछ एनर्जी खो देते हैं। बाद वाली लेयर्स के साथ भी ऐसा ही होता है। दूसरे पार्टिकल्स के फ्लो को रेजिस्ट करने वाली फ्लूइड पार्टिकल्स की इस टेंडेंसी को विस्कोसिटी के नाम से जाना जाता है। इस तरह आप क्लियरली वेलोसिटी में वेरिएशन को ऑब्जर्व कर सकते हैं। जिस रीजन तक वेलोसिटी का वेरिएशन मौजूद होता है, उसे बाउंड्री लेयर एरिया के नाम से जाना जाता है। स्पष्ट रूप से बाउंड्री लेयर के अंदर एक फ्लूइड लेयर अपनी पड़ोसी लेयर पर ड्रैग फोर्स उत्पन्न करती है, क्योंकि लेयर्स के बीच एक रिलेटिव मोशन होता है। हालाँकि बाउंड्री लेयर के बाहर की लेयर्स के बीच कोई रिलेटिव मोशन नहीं होता है या लेयर्स के बीच फोर्स जीरो होता है।
बाउंड्री लेयर के इस फिनोमिनन का उपयोग करने के लिए Nikola Tesla एक यूनिक आइडिया के साथ आए। उन्होंने दो और पैरेलल डिस्क जोड़े। अब चलिए फ्लो को ऑब्जर्व करते हैं। हर सरफेस पर एक बाउंड्री लेयर बनती है। जैसा कि हमने पहले देखा, बाउंड्री लेयर रीजन के पार्टिकल्स अपनी रिस्पेक्टिव डिस्क को खींचने या घुमाने की कोशिश करते हैं। हालाँकि आप दोनों बाउंड्रीज के लेयर्स के बाहर एक रीजन देख सकते हैं जहाँ फ्लूइड पार्टिकल्स बिना किसी वेलोसिटी ग्रेडियंट के फ्रीली फ्लो कर रहे हैं। ये फ्री फ्लो डिस्क को कोई एनर्जी नहीं देता है और ना ही टॉर्क के जनरेशन में कोई खास योगदान देता है। अपने टरबाइन को और ज्यादा इफेक्टिव बनाने के लिए Nikola Tesla ने गैप को बाउंड्री लेयर से दोगुना रखते हुए डिस्क्स को और करीब लाया। इस जगह कोई फ्री फ्लो नहीं होता है। हम देख सकते हैं कि टू बाउंड्री लेयर रीजन अब एक दूसरे को छू रहे हैं, जिसके कारण डिस्क एरिया के बीच शीयर इफेक्ट अब डोमिनेंट है। स्टीम के लिए ये आइडियल डिस्टेंस 0.4 mm पाया गया। इस मेथड को यूज करते हुए टेस्ला ने अपनी टरबाइन के टॉर्क आउटपुट में सुधार किया। टेस्ला ने पाया कि डिस्क और फ्लूइड के बीच इफेक्टिव एरिया को बढ़ाकर टरबाइन ज्यादा टॉर्क उत्पन्न कर सकती है, इसलिए उन्होंने और डिस्क जोड़े। इस मॉडल का डायमीटर 6 इंच था। हालाँकि ये design बुरी तरह से फेल हुआ। परेशानी थी इस टरबाइन का बहुत तेज स्पीड से चलना, पैंतीस हजार आरपीएम पर। Nikola Tesla ने कभी नहीं सोचा था कि ये टरबाइन इतना हाई आरपीएम उत्पन्न करेगा कि डिस्क की ताकत मटेरियल में प्रोड्यूस होने वाले विशाल सेंट्रीफ्यूगल फोर्स को झेलने के लिए काफी नहीं होगी, जिससे वार्पिंग के कारण मटेरियल में एक्सपेंशन और डिस्क फेलियर हुआ। Nikola Tesla को उस समय ऐसा कोई मटेरियल नहीं मिला जो इतने हाई आरपीएम को झेल सके। आखिरकार उन्हें डिस्क को मैकेनिकल फेलियर से बचाने के लिए आरपीएम को 10,000 से कम करना पड़ा। अब बड़े सवाल पर आते हैं। इस फैक्ट के बावजूद कि Tesla turbine का निर्माण करना इतना आसान है, फिर भी इसका उपयोग पावर जनरेशन इंडस्ट्रीज में क्यों नहीं किया जाता है? इसका कारण यह है कि आज के मॉडर्न समय के steam turbines 90% से भी ज्यादा एफिशिएंट हैं। हम जानते हैं कि रोटर की स्पीड बढ़ाने पर Tesla turbine ज्यादा एफिशिएंट हो जाती है, लेकिन Tesla turbine को इतनी हाई efficiency level को प्राप्त करने के लिए रोटर को बहुत ज्यादा आरपीएम पर स्पिन करना पड़ता है, शायद पचास हजार। बड़ा चैलेंज ये है कि इंडस्ट्रियल एप्लीकेशंस के लिए हमें दो या तीन मीटर्स के आकार की डिस्क की आवश्यकता होती है। Tesla turbine के तीन मीटर डायमीटर वाली इन इमेजिनरी डिस्क्स पर विचार करें। पचास हजार आरपीएम की स्पीड पर इतने बड़े डायमीटर के डिस्क को ऑपरेट करना प्रैक्टिकली संभव नहीं है। मुख्य समस्या ब्लेड टिप वेलोसिटी की है।
आज के मॉडर्न steam turbine blades अपनी टिप्स पर 1.8 या साउंड की स्पीड से 1.8 गुना से भी ज़्यादा का मैच नंबर प्राप्त करने में सक्षम हैं। मोटे तौर पर की गई कैलकुलेशन से पता चलता है कि इन हाइपोथेटिकल डिस्क्स की टिप्स पर मैच नंबर 13 होगा, जो कि डेफिनेटली एक इंजीनियरिंग इम्पॉसिबिलिटी है। इसका एकमात्र उपाय आरपीएम को कम करना है और हम जानते हैं कि इस तरह से टरबाइन की एफिशिएंसी में भारी गिरावट आएगी। इसलिए अपने 6 इंच वाले मॉडल के लिए Nikola Tesla का 97 परसेंट का एफिशिएंसी क्लेम अवास्तविक लगता है। याद रखें, वो इस टरबाइन को केवल 10,000 आरपीएम से कम में ही चला पाए थे। इन कमियों के बावजूद Tesla turbine को कुछ नीश एप्लीकेशंस मिली हैं। दिलचस्प बात यह है कि उदाहरण के लिए Tesla turbine रिवर्सिबल है। यदि आप रोटर को एनर्जी सप्लाई करते हैं तो ये एक पंप के रूप में काम कर सकता है। इसके अलावा हम जानते हैं कि Tesla turbine फ्लूइड्स के विस्कस इफ़ेक्ट के आधार पर काम करते हैं। इसलिए इस प्रकार के पंप्स का उपयोग waste water plants, petroleum industries और वेंट्रिकुलर असिस्टेंस पंप्स जैसे हाई विस्कोसिटी एप्लीकेशंस में किया जाता है। जाने से पहले लेसिक्स टीम के सदस्य बनना न भूलें। धन्यवाद।